दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कल रात दस बजे United Nation सिक्योरिटी काउंसिल की तरफ से बंद कमरे में मीटिंग बुलाई गई थी, जिसमें धारा तीन सौ सत्तर पर चर्चा होनी थी। चीन और पाकिस्तान United Nation यह सोचकर गए थे कि उन्हें United Nation का साथ मिलेगा, लेकिन उन्होंने यह नहीं सोचा होगा कि उनको इसका उल्टा देखने को मिल सकता है। चीन और पाकिस्तान सोच रहे थे कि United Nation में उनका कोई न कोई देश तो साथ देगा ही, लेकिन वो वहाँ बिल्कुल अकेले पड़ जाएंगे, यह कभी नहीं सोचा होगा। United Nation सिक्योरिटी काउंसिल में टोटल पंद्रह मेंबर होते हैं, पांच अस्थायी सदस्य तो दस अस्थायी सदस्य। चीन पाकिस्तान को United Nation सिक्योरिटी काउंसिल के इस मीटिंग में नौ देशों का साथ चाहिए था। चीन और पाकिस्तान को United Nation सिक्योरिटी काउंसिल के इस मीटिंग में नौ देशों का साथ चाहिए था, लेकिन उनका किसी भी देश ने साथ नहीं दिया। यहाँ तक कि ब्रिटेन ने भी भारत का ही साथ दिया। ब्रिटेन अब तक इस पूरे मामले में चुप था, इसलिए ब्रिटेन पर थोड़ा असमंजस था कि वो किसका साथ देगा। दोस्तों, चीन पहले से ही जानता था कि इस मीटिंग का कोई फायदा नहीं होगा। चीन ने सिर्फ पाकिस्तान और पाकिस्तान के जनता को खुश करने के लिए United Nation सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग बुलाई थी। वो पहले से ही जानता था कि जितने भी United Nation के परमानेंट मेंबर हैं वो भारत का ही साथ देंगे। इसके अलावा चीन ने पहले ही भारत को भरोसे में कर लिया था, क्योंकि अक्टूबर में चीन के राष्ट्रपति भारत दौरे पर आने वाले हैं। चीन अपनी आर्थिक मंदी से जूझ रहा है, जिस कारण उसकी जी डी पी लगातार नीचे गिरती जा रही है। ऐसे तो भारत की भी जी डी पी छह महीने से लगातार नीचे गिरती जा रही है। खैर, मैं भारत की गिरती हुई जी डी पी पर एक अलग से वीडियो बना दूंगा, अगर आप कमेंट बॉक्स में कहेंगे तो। चीन आर्थिक मंदी से जूझ रहा है। ऐसे बुरे समय में भारत ही चीन का एक सहारा है जो उसे आर्थिक मंदी से निकाल सकता है। चीन भारत को दुनिया के सबसे बड़े बाजार के रूप में देखता है। चीन के राष्ट्रपति अक्टूबर में भारत दौरे पर इसी कारण से आ रहे हैं ताकि भारतीय बाजार में उन्हें और अधिक जगह मिल जाए, और यही कारण है कि चीन नहीं चाहता है कि इस दौरे से पहले वह भारत के खिलाफ खड़ा हो जाए। इसके अलावा भारत का साथ United Nation सिक्योरिटी काउंसिल के चार अस्थायी सदस्य और दस अस्थायी सदस्य ने इसलिए भी साथ दिया क्योंकि भारत ने जो भी कश्मीर में किया वो लीगल वे में किया। सभी जानते हैं कि कश्मीर भारत का ही एक हिस्सा है और भारत अपने किसी भी राज्य में अपने कानून को संशोधन कर सकता है। इसके अलावा रूस, जो भारत का पक्का दोस्त माना जाता है, उसने खुलकर भारत का साथ दिया है। रूस ने तो यहाँ तक कह दिया कि अगर कोई देश अपने ही देश में किसी कानून में संशोधन कर रहा है तो आप वहाँ घुस जाएंगे। जहाँ आपको काम नहीं करना है वहाँ करते हो और जहाँ करना है वहाँ नहीं करते। साथ ही भारत के जो United Nation में सदस्य हैं सैयद अकबरुद्दीन, वो हमेशा भारत के लिए कुछ खास लेकर आते हैं और इस बार वो ब्रिटेन को अपने साथ लाने में सफल हुए हैं। आशा है आप समझ गए होंगे कि चीन और पाकिस्तान United Nation में भी भारत का कुछ क्यों नहीं कर पाए। साथ ही अगर आपको भारत की गिरती हुई जी डी पी पर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आशा है यह वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो आपसे विनती है कि इस चैनल को SUBSCRIBE कर लें। साथ ही बगल में जो बेल आइकन का बटन है उस पर भी क्लिक कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।